हेलो दोस्तों, आपका अपना चैनल KOSHI PATHSALA पे आप सभी स्टूडेंट का स्वागत है। प्यारे बच्चे, कल आप लोगों के साथ डिस्कशन, डिस्कशन हुआ था मैथ का सिलेबस के बारे में, और मैथ के सिलेबस से पहले प्यारे बच्चे सुमन सर के द्वारा हिंदी का सिलेबस बता दिया गया था, संस्कृत का बता गया दिया गया था और सोशल साइंस का सिलेबस का चर्चा हो चुका है प्यारे बच्चे। और कल हम मैथ का सिलेबस का चर्चा किए थे प्यारे बच्चे। मैथ का सिलेबस में जो भी चर्चा किए थे कि किन से कितने नंबर अंक पूछे जाते हैं, किस यूनिट से और किस यूनिट में हमें कितना चैप्टर पढ़ना होता है प्यारे बच्चे, और मैथ को किस तरीका से हमें पढ़ना है, इस पर हमें डिस्कस, डिस्कशन हो चुका था प्यारे बच्चे। तो आज हम आप लोगों को, कल आप लोगों से प्रॉमिस किए थे, आज हम एक चैप्टर लेकर आने वाले हैं बच्चे, और जो यूनिट हम आज पढ़ाने वाले हैं उस यूनिट का नाम है प्यारे बच्चे क्या कहेंगे, नंबर सिस्टम। यानी क्या होता है, नंबर सिस्टम के बारे में आपको पढ़ना होता है प्यारे बच्चे। किसके बारे में पढ़ना होता है, नंबर सिस्टम के बारे में पढ़ना होता है, और नंबर सिस्टम के बारे में हमें जानने को मिलता है प्यारे बच्चे। अब हम आज नंबर सिस्टम के बारे में बिल्कुल जीरो लेवल से स्टार्ट करने वाले हैं प्यारे बच्चे। आपसे पूछा जाएगा प्यारे बच्चे, नंबर सिस्टम के अंदर वास्तविक संख्या के अंतर्गत हमें क्या-क्या पढ़नी होती है प्यारे बच्चे। तो हम जो वास्तविक संख्या के अंतर्गत पढ़ाएँगे जीरो लेवल से शुरू होगा वास्तविक संख्या के अंतर्गत, और सबसे आसान भाषा में पढ़ाएँगे प्यारे बच्चे, और यहाँ से कोई भी प्रश्न छूटने वाला नहीं है। जब हम एक बार रियल यानी नंबर सिस्टम आपको पढ़ा देंगे प्यारे बच्चे, तो एक भी आपको क्वेश्चन छूटने वाला नहीं है। और याद रखिएगा, यकीन मानिए प्यारे बच्चे, जब हम रियल सिस्टम पढ़ाएँगे आपको बच्चों, इससे बहुत सारे क्वेश्चन को हम लोग क्लियर करने वाले हैं। पहले हम लोग, आ, इसके अंतर्गत जीरो लेवल से कुछ नंबर को जान लेंगे, और नंबर को जानने के बाद प्यारे बच्चे जब हम इनके यानी चैप्टर के ऊपर बात करेंगे, तो सबसे पहले नंबर की पह-, नंबर को पहचानना भी हमें ज़रूरी हो जाता है प्यारे बच्चे, कि जैसे रियल नंबर हो गया, जैसे काल्पनिक नंबर हो गया, जैसे इरेशनल नंबर हो गया यानी परिमेय संख्या, अपरिमेय संख्या हो गया प्यारे बच्चे, भिन्न हो गया, पूर्णांक हो गया, पूर्ण संख्या, रूट संख्या, ये सब नंबर को हमें पहचानने को पहचानना होता है। पहले इन सभी नंबर को हम पहचान लेते हैं और ये नंबर पहचान लेंगे तो आगे हमें सवाल वगैरह को सॉल्व करने में किसी भी प्रकार की समस्या नहीं होती है। तो हम बात करते हैं प्यारे बच्चे, चलिए हम अब बिना किसी देरी का हम स्टार्ट करते हैं क्लास, यानी नंबर सिस्टम के बारे में पूर्णतः हम स्टार्ट करते हैं। चलिए, जो हमें पढ़ाना होता है प्यारे बच्चे, वो नंबर सिस्टम के अंतर्गत सारी बातों को हम एक एक करके जानने वाले हैं। आइए हम प्यारे बच्चे सबसे पहला हम जो पढ़ाएँगे वो बात करते हैं हम नंबर सिस्टम के ऊपर। ये नंबर सिस्टम की बात करेंगे, किसकी बात करेंगे? नंबर सिस्टम के अंतर्गत एक चैप्टर आता है प्यारे बच्चे, चैप्टर का नाम क्या होगा? Real number. Real number, real number को हम लोग प्यारे बच्चे इंग्लिश में क्या, हिंदी में क्या कहते हैं? वास्तविक संख्या। क्या कहते हैं?
वास्तविक संख्या। क्या कहते हैं प्यारे बच्चे? वास्तविक संख्या कहते हैं। ये बात सबको मालूम होगा प्यारे बच्चे, कल हम इस बात पर डिस्कशन बहुत ज़्यादा किए हुए थे। अब आइए हम जो नंबर इनके अंतर्गत पढ़ने वाले हैं प्यारे बच्चे, जो नंबर होगा इसके अंदर जो नंबर पढ़ेंगे, नंबर जो हम पढ़ेंगे, जो संख्या हम पढ़ने वाले हैं प्यारे बच्चे, जो संख्या पढ़ने वाले हैं वो संख्या को हम दो प्रकार से इसके अंतर्गत सबसे पहला संख्या की बात करेंगे प्यारे बच्चे, तो पहला जो संख्या होगा, पहला जो संख्या होगा तो उनको हम लोग कहते हैं वास्तविक, वास्तविक संख्या। क्या कहेंगे बच्चे? वास्तविक संख्या, जिसको हम लोग REAL NUMBER कहते हैं, जिसको हम लोग क्या कहते हैं प्यारे बच्चे? REAL NUMBER। क्या बात समझ में आ रही है सभी बच्चों को? सभी बच्चे हम सब करेंगे। आइए REAL NUMBER के अंतर्गत जो हमें पढ़ना होता है एग्जाम्पल के रूप में प्यारे बच्चे, वो क्या पढ़ना होता है? कहेंगे REAL NUMBER के अंतर्गत एग्जाम्पल के रूप में हमें जो पढ़ना होता है वो क्या क्या पढ़ना होता है प्यारे बच्चे, तो कहेंगे माइनस थ्री, टू बाई क्या होगा प्यारे बच्चे, टू बाई थ्री होगा, फाइव होगा, सेवन होगा। इस प्रकार से जैसे माइनस टू पढ़ेंगे प्यारे बच्चे, थ्री बाई क्या होगा प्यारे बच्चे, टू बाई थ्री पढ़ सकते हैं, और उनके बाद क्या होगा, सेवन होगा। इस प्रकार के एग्जाम्पल जो होगा प्यारे बच्चे वो वास्तविक संख्या का होगा। किसका होगा प्यारे बच्चे? वास्तविक संख्या का होगा। उसी तरह हम एक नंबर और जानते हैं प्यारे बच्चे, काल्पनिक, काल्पनिक संख्या की बात करेंगे। किसकी बात करेंगे प्यारे बच्चे? काल्पनिक संख्या। और काल्पनिक संख्या को हम लोग इंग्लिश में क्या कहते हैं प्यारे बच्चे? इमेजिनरी नंबर के रूप में जानते हैं। किस रूप में जानते हैं? इमेजिनरी रूप नंबर के रूप में, इमेजिनरी नंबर के रूप में जानते हैं। इस रूप में इमेजिनरी नंबर के रूप में जानते हैं। और इसके अंतर्गत हमें एग्जाम्पल के रूप में क्या-क्या जानना होता है प्यारे बच्चे, कहेंगे रूट अंडर, एग्जाम्पल के रूप में बच्चे रूट अंडर माइनस वन, कहेंगे रूट अंडर माइनस टू, या कह सकते हैं प्यारे बच्चे रूट अंडर माइनस थ्री। इस प्रकार के जो नंबर होंगे प्यारे बच्चे वो कौन सा नंबर कहलाएगा? एक काल्पनिक नंबर कहलाएगा। और इस प्रकार के जो नंबर होगा प्यारे बच्चे वास्तविक संख्या। हम प्यारे बच्चे एग्जाम्पल के थ्रू आपको हम समझा रहे हैं, जो आपको REAL NUMBER का डिफिनेशन जो बहुत सारे जगह आप पढ़े हुए हैं, हम भी पढ़ाए हुए हैं आपको, वो रियल वास्तविक संख्या का डिफिनेशन, काल्पनिक संख्या का डिफिनेशन हम आपको, आ, दे दिया, दे देंगे लास्ट में से ये आपको सबका डिफिनेशन हम बता देंगे प्यारे बच्चे। तो अभी एग्जाम्पल के थ्रू हमें सभी बातों को समझना होगा कि नंबर हम जाने वास्तविक संख्या और काल्पनिक संख्या। अब हम बात करते हैं प्यारे बच्चे इनके अंतर्गत जो नंबर हम जाने, अभी वास्तविक संख्या और क्या जाने काल्पनिक संख्या, एग्जाम्पल को भी हम समझे प्यारे बच्चे। तो एग्जाम्पल को समझने के बाद हम आगे बढ़ते हैं प्यारे बच्चे।
चलिए आगे बढ़ते हैं प्यारे बच्चे। आगे हम कहाँ याद, इसके बाद हम जानते हैं कि रियल यानी वास्तविक संख्या को भी हम लोग दो प्रकार से जानते हैं प्यारे बच्चे। कितने प्रकार से जानते हैं? दो प्रकार से जानते हैं। कितने प्रकार से? दो। एक सभी बच्चों को मालूम होगा प्यारे बच्चे, एक होता परिमेय और एक होता परिमेय संख्या होता है। क्या होता है प्यारे बच्चे? परिमेय संख्या होता है। और एक होता अपरिमेय संख्या। क्या होता प्यारे? परिमेय संख्या और एक होता अपरिमेय संख्या। ये बात सबको मालूम होगा प्यारे बच्चे, एक परिमेय संख्या और एक परिमेय संख्या। इसको इंग्लिश में क्या कहते हैं? इंग्लिश में भी हमें जानना है सभी बातों को प्यारे बच्चे। इसको हम लोग इंग्लिश में कहते हैं रेशनल नंबर। क्या कहते हैं प्यारे बच्चे? रेशनल नंबर, रेशनल नंबर। और इसको हम लोग क्या कहते हैं प्यारे बच्चे? इरेशनल नंबर, इरेशनल नंबर कहते हैं। कोई दिक्कत प्यारे बच्चे? अब रेशनल नंबर का एग्जाम्पल के रूप में जानते हैं जो पी बाई क्यू के रूप में हो, जो पी बाई क्यू के फॉर्म में हो प्यारे बच्चे, जो किस फॉर्म में हो? पी बाई क्यू फॉर्म में हो। किस फॉर्म में? पी बाई क्यू फॉर्म में हो। और एक होता है Q not equal to zero की बात करते हैं प्यारे बच्चे, ये बात सबको मालूम होगा प्यारे बच्चे। उनके बाद हम बात करते हैं जो पी बाई क्यू फॉर्म में हो तो क्या हो सकता है? फोर भी हो सकता है प्यारे बच्चे, टू भी हो सकता है, या टू बाई थ्री भी हो सकता है प्यारे बच्चे, या कह सकते हैं आप क्या, क्या रूट फोर भी हो सकता है परिमेय संख्या प्यारे बच्चे, कह सकते हैं रूट अंडर सोलह भी हो सकता है, ए टी सी आप दे सकते हैं प्यारे बच्चे। इस प्रकार के जितने भी नंबर होंगे वो कौन सा नंबर होंगे प्यारे बच्चे? ये रेशनल नंबर होंगे। कौन सा नंबर होंगे? रेशनल नंबर होंगे। ये बात याद रखिए, रेशनल नंबर याद रखना है प्यारे बच्चे। अब हम बात करते हैं इरेशनल नंबर की बात करेंगे। अपरिमेय संख्या जो पी बाई क्यू के फॉर्म में ना हो, जो किस फॉर्म में हो प्यारे बच्चे? पी बाई क्यू के फॉर्म में ना हो, और जब पी बाई क्यू फॉर्म में ना हो तो उसी संख्या को हम लोग क्या कहते हैं प्यारे बच्चे? कहेंगे इरेशनल नंबर यानी अपरिमेय संख्या कहते हैं। क्या कहते हैं प्यारे बच्चे? अपरिमेय संख्या कहते हैं। तो सभी बच्चे इस एग्जाम्पल को भी याद रखेंगे। क्या कहते हैं प्यारे बच्चे? अपरिमेय संख्या के रूप में हम लोग जानते हैं, सभी बात याद रखिएगा। अपरिमेय संख्या के रूप में क्या हो याद रखिएगा प्यारे बच्चे, रूट हंड्रेड टू हो जाएगा प्यारे बच्चे, रूट हंड्रेड क्या होगा? थ्री हो जाएगा, रूट हंड्रेड फाइव हो जाएगा, रूट हंड्रेड क्या होगा प्यारे बच्चे? सेवन हो जाएगा। इस प्रकार के जो नंबर होंगे इस नंबर को हम लोग क्या कहने वाले हैं? कहेगा अपरिमेय संख्या। मगर इतने ठो नहीं प्यारे बच्चे, इनके अंदर शांत दशमलव दशमलव प्रसार शांत भी होता है और इसके अंदर जो होता बच्चे अशांत दशमलव प्रसन्न होता है, जो अनावृत्ति अनावृत्ति के रूप में जाने जाते हैं। ये बात भी याद रखिएगा। आइए उस पर भी हम डिस्कस करेंगे। हम क्या बोले प्यारे बच्चे, आप लोगों को जीरो लेवल से पढ़ाने वाले हैं। आप सभी बच्चे स्क्रीनशॉट लेना चाहेंगे तो लेते चलेंगे सभी बच्चे, या आप सभी बच्चे नोट करते जाएंगे मेरे साथ, अच्छा होगा प्यारे बच्चे। तो हम इसको छोटा कर देते हैं। चलिए।
बिल्कुल दिखाई देगा, टेंशन नहीं लेना प्यारे बच्चे, टेंशन नहीं लेना है आप सभी बच्चों। चलिए अब हम बात करते हैं इनके अंतर्गत दशमलव प्रसार शांत की बात करेंगे या अशांत की बात करेंगे। किसकी बात करेंगे? इनके अंदर दशमलव प्रसार जो होगा वो शांत या अशांत की बात करेंगे। दशमलव प्रसार शांत या प्यारे बच्चे अशांत आवृत्ति की बात करते हैं। आवृत्ति की बात करें, ध्यान से सुनना है मेरे प्यारे बच्चे। अब हम बात करते हैं, आपके मन में सवाल उठता होगा, सवाल आ रहा होगा प्यारे बच्चे कि सवाल क्या आ रहा होगा। चलिए प्यारे बच्चे, तो अब याद रख क्या होगा, शांत और अशांत की बात करेंगे तो दशमलव प्रसार शांत या अशांत, मगर शांत और अशांत क्या होगा इस पर हम लोग थोड़ा डिस्कशन करना होगा। मगर आपको इस बात को भी याद रखना होगा प्यारे बच्चे, जो दशमलव प्रसार शांत और अशांत होता उसी तरह याद रखिएगा अशांत अनावृत्ति होता प्यारे बच्चे, किसके अंतर्गत देखने को मिलेगा? अशांत अनावृत्ति की बात करें, अनावृत्ति की बात करें तो कहेंगे अपरिमेय संख्या के अंतर्गत देखने को मिलेगा। इसी तरह से प्यारे बच्चे सेम क्या मिलना देखने को मिलेगा, अशांत अनावृत्ति की बात करेंगे, अशांत अनावृत्ति की बात करेंगे। मगर ये दोनों पॉइंट जो स्टार देके हम पढ़ा रहे हैं प्यारे बच्चे, देखिएगा सुनिएगा, बिल्कुल समझ में आएगा। आपके मन में आ रहा होगा सर ये आप ये बीच में कहाँ से ला दिए, दशमलव प्रसार शांत और अशांत आवृत्ति या अशांत अनावृत्ति की बात करें, बिल्कुल हम एग्जाम्पल के माध्यम से प्यारे बच्चे हम आपको समझाने वाले हैं। बिल्कुल हम क्या बोले प्यारे बच्चे, एग्जाम्पल के माध्यम से हम आपको समझाएंगे। सभी बातों को जीरो लेवल से हम स्टार्ट करने वाले हैं, टेंशन नहीं लेना प्यारे बच्चे किसी को। आइए हम बात करते हैं क्या, सबसे पहला दशा दशमलव प्रसार शांत या अशांत की बात कर लेते हैं। किसकी बात करेंगे प्यारे बच्चे, दशमलव प्रसार शांत या अशांत की बात करने वाले हैं कि क्या होता है, ये बात याद रखिएगा। सबसे पहला हम एग्जाम्पल लेंगे वन बाय एट की बात करेंगे। दूसरा एग्जाम्पल लेंगे क्या, जो आपको आसानी से याद हो जाए, थ्री बाय टू लेने वाले हैं प्यारे बच्चे, क्या हो जाए, टू बाय थ्री लेने वाले हैं। अब आप कहेंगे इनमें कौन दशमलव प्रसार शांत है और कौन इसमें दशमलव प्रसार अशांत आवृत्ति है। अब ये बात को समझना होगा प्यारे बच्चे, तो आप समझिए। अब देखिए कैसे हम समझेंगे। आपके मन में सवाल आ रहा होगा प्यारे बच्चे कि सर इसको हम कैसे समझें। बिल्कुल समझेंगे, हम आपको शुरू में ही बोले हैं जीरो लेवल से प्यारे बच्चे, और नहीं मजा आए तो तब न कहिएगा प्यारे बच्चे, मैथ पढ़ने में नहीं मजा आए तो फिर कहिएगा आप। तो हमें आपको समझाना है, आपको समझना है और इस तरीका से हमें समझना है प्यारे बच्चे, जो हम पढ़ा रहे हैं उस पर गौर से ध्यान से सुनना है मेरी बातों को, और नहीं समझना है प्यारे, नहीं समझ में आए तो कमेंट बॉक्स में जरूर बताना है ये बात हमें समझ में नहीं आई प्यारे बच्चे, तो ये बताइएगा। तो अब हम बात करते हैं क्या, आप एक बात जानिए प्यारे बच्चे, एट में आप वन में एट से भाग कहिएगा, सर वन में एट से कैसे भाग लगेगा? ये तो आपको, ये ये तो जो भाजक होता है वो बड़ा है सर, किससे? कहिएगा भाज्य से। बिल्कुल प्यारे बच्चे, तो यहाँ हमें दशमलव का रहा है, दशमलव, दशमलव का मतलब क्या पॉइंट हमें लगाना होगा प्यारे बच्चे, क्या लगाना होगा? पॉइंट लगाना होगा। तो कहिएगा हम सबसे पहले जीरो दे देते हैं। और अब बताइए अब कौन बड़ा है? भाजक बड़ा हो गया, भाजक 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 ये भाज्य बड़ा हो गया भाजक से। तो अब बताइए प्यारे बच्चे हम यहाँ कितना बार में लगा सकते हैं? कहेंगे सर एक बार में तो जरूर लगेगा। कितना हो जाएगा? कहिएगा सर यहाँ हो जाएगा कितना? कहेंगे यानी आपसे पूछा जाएगा तो कहेगा दो हो जाएगा। और यहाँ कितना बार में लगा? एक बार में, तो एक दे सकते हैं, कोई दिक्कत प्यारे बच्चे। अब आइए, अब फिर यहाँ हम क्या देख सकते हैं प्यारे बच्चे? कहेंगे जीरो। अब जीरो देंगे तो कितना बार में लगेगा? दो बार में लगेगा प्यारे बच्चे। कितने बार में लगेगा? कहेगा दो बार में लगेगा, ये बात पता है सभी बच्चों को। अब दो बार में लगेगा तो हम यहाँ क्या करेंगे प्यारे बच्चे? सोलह, आठ दूनी क्या होगा? सोलह। सोलह होगा तो फिर कितना होगा प्यारे बच्चे? घटाएंगे तो क्या कहिएगा, इनको जब हम घटाएंगे तो कितना होगा? बीस में से सोलह, यानी आपसे पूछा जाएगा जीरो, एक पैसा ले लेंगे तो कितना हो जाएगा? दस, और दस में से छः गया तो कितना पड़े प्यारे बच्चे? कहेगा चार बचेगा सर, यहाँ कट जाएगा। अब हम फिर कितना इस पर जीरो लगा सकते हैं आसानी से प्यारे बच्चे। तो अब कहिएगा आठ पंचे कितना होता है प्यारे बच्चे? कहेंगे चालीस होता है। आप बताइए, आप ही प्यारे बच्चे बताएंगे क्या ये पूरा पूरा कट गया कि नहीं कट गया? जब पूरा पूरा कट गया तो ये शांत ही तो होगा प्यारे बच्चे। क्या होगा? रिमाइंडर यहाँ क्या बच गया? जीरो, शांत हो गया। अब यहाँ जब शांत हो गया तो इसको हम लोग कौन सा प्रसार के रूप में जानेंगे? शांत प्रसार के रूप में जानेंगे। बिल्कुल समझ में आया होगा। अब हम बात करते हैं, आप कहिएगा सर एक एग्जाम्पल तो आपने और लिए हैं, क्या three by two, two by three लिए हैं। आप आइए इसको भी हम लोग देख लेते हैं एक बार। किसको देखने वाले हैं प्यारे बच्चे? टू बाई थ्री को भी देखने वाले हैं। कहिएगा टू बाई जो थ्री होता है प्यारे बच्चे, इनमें हम टू से क्या करेंगे? थ्री से भाग करेंगे। किसमें? टू में। किससे, किसमें करेंगे प्यारे बच्चे? टू में। अब कहिएगा सर यहाँ भी तो वही सेम चीज़ है। अब सेम चीज़ है तो इसको लिए हमें क्या करना पड़ेगा बच्चे? जीरो करना पड़ेगा, और जीरो में यहाँ भी जीरो पॉइंट बढ़ाना पड़ेगा, यहाँ पॉइंट देना होगा। अब यहाँ से छः थ्री क्या होगा प्यारे बच्चे? अठारह होगा। अब बताइए यहाँ अठारह होगा, फिर बचेगा कितना? टू बचेगा। फिर यहाँ हम क्या करेंगे? जीरो देंगे प्यारे बच्चे, फिर छः से देंगे तो कितना होगा? कहेंगे सर यहाँ फिर अठारह हो जाएगा। क्या हो जाएगा प्यारे बच्चे? कहेंगे अठारह हो जाएगा। क्या हो जाएगा? अठारह हो जाएगा। एक मिनट प्यारे बच्चे, क्या हो जाएगा फिर? कहेंगे दो होगा, जीरो होगा, फिर अठारह होगा, दो होगा, फिर जीरो। इस प्रकार से हम देखिए जो बार बार कौन आ रहा बच्चे, छः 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 आते रहता है। इस प्रकार की जो संख्या होती है उस संख्या को हम लोग क्या कहते हैं? अशांत आवृत्ति के रूप में जानते हैं। क्या किस रूप में जानते हैं? अशांत आवृत्ति के रूप में जानते हैं। क्या प्यारे बच्चे ये बात समझ में आया आपको? सभी बच्चे एक बार थम्स अप करेंगे। चलिए अब हम बात करते हैं, आपके मन में आ रहा होगा सर सवाल, ये तो समझ में आ गया सर जी, आपने तो बताया क्या आपने तो बताएँ क्या सर कि अशांत अनावृत्ति क्या होता है, इस बात को भी आप बोले, आपको समझे कि आपके मन में क्वेश्चन आ रहा होगा। देखो प्यारे बच्चे, इनकी बात करें तो याद रखिएगा आप वर्गमूल वगैरह पढ़े होंगे प्यारे बच्चे, वर्गमूल वगैरह, और वर्गमूल, वर्गमूल के अंतर्गत जो संख्या होती है प्यारे बच्चे वो रिपीटेशन होता है। जैसे फोर आएगा तो फिर वन आएगा, फिर फोर आएगा, फिर वन होगा, इस प्रकार की जो संख्या होती है प्यारे बच्चे वो वर्गमूल में आप ऐसे बताए होंगे, आप ऐसे पढ़े होंगे प्यारे बच्चे, जैसे रूट टू का वर्गमूल की बात कर ले तो आप ऐसे पढ़े होंगे, इस प्रकार से वर्गमूल निकालने के लिए पढ़े होंगे। तो इसमें क्या होगा, रिपीटेशन होता है, जैसे वन आया, फोर आया, फिर वन आया, फिर फोर, इस प्रकार की जो संख्या जो निकले इसको हम लोग कौन संख्या के रूप में जानते हैं प्यारे बच्चे, कहेंगे अशांत अनावृत्ति के रूप में जानते हैं। किस रूप में जानते हैं? अशांत अनावृत्ति, यानी अशांत अनावृत्ति के रूप में जानते हैं। एक मिनट प्यारे बच्चे, हम एक मिनट आपसे टाइम लेना चाहते हैं, थोड़ा हम बैठ बच्चे अब स्टार्ट करते हैं प्यारे बच्चे। अभी आपको समझ में आ गया होगा कि दशमलव प्रसार शांत या अशांत समझ में आ गया होगा और अशांत अनावृत्ति समझ में आ गया होगा। अब हम बात करते हैं प्यारे बच्चे क्या, अब जिस तरह से हम दशमलव परिमेय संख्या, अब परिमेय संख्या की बात करेंगे, ये कितने प्रकार के नंबर होते हैं। अब दशमलव प्रसार में यहाँ परिमेय संख्या की बात कर लेते हैं प्यारे बच्चे। किसकी बात करने वाले हम? परिमेय संख्या की बात करने वाले हैं। किसकी बात करने वाले हैं प्यारे बच्चे? परिमेय संख्या की बात करने। आइए अब हम बात करेंगे प्यारे बच्चे किसका, परिमेय संख्या के रूप में बात करेंगे। अब क्या ये बात सभी बच्चे को समझ में आया? आप सभी बच्चे एक बार, एक बार प्यारे बच्चे सभी बच्चे स्क्रीनशॉट के रूप में ले लेंगे, कोई दिक्कत हो तो बताइएगा प्यारे बच्चे। आइए अब आइए हम बात करते हैं, अब क्या कहेंगे, अब हम बात करेंगे परिमेय संख्या। जो रेशनल नंबर होता है प्यारे बच्चे वो दो प्रकार से नंबर को डिसाइड करता, दो प्रकार के नंबर होते हैं। आप कहेंगे परिमेय, परिमेय संख्या की बात करेंगे, किसकी बात करेंगे? Rational number, rational number, rational number किसकी बात करेंगे? रेशनल नंबर। और रेशनल नंबर के अंतर्गत हम बात करेंगे प्यारे बच्चे, ये आपको कहेंगे ये दो प्रकार के नंबर आपसे पूछा जाएगा। एक नंबर तो होगा भिन्न और एक होगा पूर्णांक। एक कहिएगा फ्रैक्शन होगा प्यारे बच्चे और एक होगा इंटीजर। क्या होगा प्यारे बच्चे? एक होगा फ्रैक्शन और एक होगा इंटीजर। ये बात आप सभी बच्चे को याद होनी चाहिए प्यारे बच्चे, ये बात सभी बच्चे को याद होनी चाहिए। एक क्या होगा फ्रैक्शन और एक होगा जिसको हम लोग भिन्न कहते हैं प्यारे बच्चे। क्या कहते हैं जिसको? भिन्न। क्या कहते हैं? भिन्न, फ्रैक्शन। और एक क्या होगा प्यारे बच्चे? पूर्णांक। और पूर्णांक को इंग्लिश में क्या कहते हैं? इंटीजर।
क्या कहते हैं बच्चे? इंटीजर के रूप में जानते हैं। अब आपके मन में सवाल आ रहा होगा प्यारे बच्चे कि फ्रैक्शन और फ्रैक्शन जो भी होता है वो पी बाई क्यू के रूप में ही होता है। आप सभी बच्चों को मालूम है कि पी बाई क्यू और क्यू नॉट इक्वल टू क्या होगा प्यारे बच्चे? ज़ीरो। तो इस प्रकार के जो एग्जाम्पल के रूप में आप सभी बच्चों को डिफिनेशन के रूप में हम बता ही रहे हैं, एग्जाम्पल को समझा रहे हैं। तो अब जो होगा प्यारे बच्चे पी बाई क्यू के रूप में होगा फ्रैक्शन, किस रूप में होगा प्यारे बच्चे? पी बाई क्यू के रूप में होगा, पी बाई क्यू के रूप में, और क्यू नॉट इक्वल टू क्या होगा प्यारे बच्चे? ज़ीरो होगा। कह सकते हैं टू, या क्या कह सकते हैं फोर बाय वन फ्रैक्शन होगा या थ्री बाय टू, ये सब भी क्या होंगे प्यारे बच्चे? फ्रैक्शन होंगे यानी भिन्न होंगे। और आपसे पूछा जाएगा पूर्णांक यानी इंटीजर पूछा जाएगा प्यारे बच्चे, इंटीजर क्या होता है इनके बारे में आपसे पूछा जाए तो कहेगा इंटीजर जो होगा प्यारे बच्चे वो पी बाय क्यू भी होगा, Q not equal to one होगा या minus three minus two minus one, इस प्रकार के जो संख्या होंगे इसको हम लोग क्या कहते हैं प्यारे बच्चे? इस प्रकार की संख्या को हम लोग क्या कहने वाले हैं? इंटीजर। जैसे कि एग्जाम्पल के रूप में क्या होगा प्यारे बच्चे कि पी बाय क्यू की बात करेंगे, किसकी बात करेंगे? पी बाय क्यू कॉमा हम और किसकी बात करने वाले हैं प्यारे बच्चे, याद याद रखिएगा। जैसे कि हम बात करते हैं कि Q sorry Q not equal to क्या होगा वन, उनके बाद माइनस थ्री की बात करेंगे, माइनस टू की बात करेंगे, माइनस वन की बात करेंगे, या आपसे पूछा जाएगा वन कॉमा टू कॉमा थ्री, इस प्रकार के जो नंबर होंगे प्यारे बच्चे ये सभी नंबर क्या होंगे? पूर्णांक यानी इंटीजर होगा। क्या होगा प्यारे बच्चे? इंटीजर होगा। क्या होगा प्यारे बच्चे? इंटीजर होगा। ये बात याद रखिएगा सभी बच्चे, क्या होगा? इंटीजर होगा। ये बात सभी बच्चे याद रखिएगा। अब आइए, आप भिन्न और पूर्णांक भी समझ में आ गया। जो भिन्न होता वो पी बाई क्यू के रूप में होगा, Q not equal to zero होगा, या फोर बाई थ्री या थ्री बाई टू होगा। इस प्रकार के जो नंबर होंगे प्यारे बच्चे वो फ्रैक्शन कहलाएगा, और इस प्रकार के जो नंबर होगा प्यारे बच्चे वो पूर्णांक यानी क्या कहलाएगा, कहिएगा इंटीजर कहलाएगा। क्या कहलाएगा प्यारे बच्चे? इंटीजर कहलाएगा। ये बात सभी बच्चों को समझ में आया। अब हम बात करते हैं इंटीजर, यहाँ आप जीरो भी कर सकते हैं प्यारे बच्चे। अब हम बात करते हैं इंटीजर की बात करते हैं। इंटीजर के नंबर जो होते हैं प्यारे बच्चे वो इंटीजर, सभी बच्चे स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो ले सकते हैं प्यारे बच्चे, कोई किसी भी प्रकार का दिक्कत ना हो। अब हम बात करते हैं प्यारे बच्चे इंटीजर। इंटीजर जो नंबर होते हैं, एक नंबर जो पॉजिटिव के रूप में हो प्यारे बच्चे, और एक नंबर जो हो जीरो को जो जीरो के रूप में हो, और एक नंबर जो प्यारे बच्चे कहेंगे यानी निगेटिव के रूप में हो। एक निगेटिव, एक जीरो इंटीजर और एक क्या होगा पॉजिटिव इंटीजर। तीन प्रकार के इंटीजर के रूप में हम लोग जानते हैं। एक इंटीजर जो होगा प्यारे बच्चे वो क्या होगा, निगेटिव, निगेटिव इंटीजर, और एक क्या होगा बच्चे जीरो इंटीजर, और एक क्या होगा प्यारे बच्चे पॉजिटिव, पॉजिटिव इंटीजर। ये पॉजिटिव इंटीजर होगा इंटीजर, या इसको हम लोग कह सकते हैं प्यारे बच्चे क्या कहेंगे इसको आप हिंदी में जी जानना चाहते हैं प्यारे बच्चे तो धनात्मक धनात्मक पूर्णांक, पूर्णांक होगा प्यारे बच्चे, क्या होगा? धनात्मक पूर्णांक होगा। और एक जो होगा प्यारे बच्चे शून्य, शून्य पूर्णांक। और एक जो होगा प्यारे बच्चे वो क्या हो जाएगा? कहेंगे ऋणात्मक, क्या हो जाएगा बच्चे? ऋणात्मक पूर्णांक। क्या होगा प्यारे बच्चे? ऋणात्मक पूर्णांक होगा, ये बात याद रखिएगा। क्या होगा प्यारे बच्चे? ऋणात्मक पूर्णांक होगा, ये बात याद रखिएगा। तो तीन प्रकार के इंटीजर के रूप में हम लोग जाने। अब तीनों प्रकार के इंटीजर जो होगा वो उनका सिंबॉलिक यानी एग्जाम्पल भी हमें जानना होगा प्यारे बच्चे। कहेंगे इसका जो एग्जाम्पल होगा प्यारे बच्चे वो कितना होगा? कहेगा ऋणात्मक का मतलब होता है नेगेटिव, और नेगेटिव का मतलब माइनस का साइन, नेगेटिव का मतलब प्यारे बच्चे माइनस का साइन। अब कहेंगे अब यहाँ जो प्यारे बच्चे माइनस वन होगा वो क्या होगा? नेगेटिव, ये क्या होगा? ऋणात्मक हो जाएगा प्यारे बच्चे। अब कहेंगे यहाँ माइनस टू होगा या माइनस थ्री होगा, माइनस फोर होगा, माइनस फाइव होगा प्यारे बच्चे। इस प्रकार के जो भी नंबर होंगे, जो भी इंटीजर होंगे, वो सभी इंटीजर क्या कहलाएंगे प्यारे बच्चे? तो कहेंगे इस सभी इंटीजर को हम लोग क्या कहते हैं? निगेटिव इंटीजर के रूप में हम लोग जानेंगे। और जीरो को तो वहीं पहचानते ही प्यारे बच्चे, जीरो यानी शून्य की बात तो सब जानते ही। अब हम बात करते हैं प्यारे बच्चे, क्या सभी बच्चों को ये बात समझ में आ रहा है प्यारे बच्चे? सभी बच्चे एक बार थम्स अप करेंगे। अब हम बात करते हैं क्या यानी धनात्मक पूर्णांक, और धनात्मक का मतलब होता पॉजिटिव चार्ज प्यारे बच्चे। सिंबल यानी चिन्ह के रूप में जाने तो प्लस का चिन्ह होनी चाहिए। किसका चिन्ह होनी चाहिए प्यारे बच्चे? प्लस का चिन्ह। और प्लस का चिन्ह मतलब हम कह सकते हैं प्लस वन होगा प्यारे बच्चे एग्जाम्पल के रूप में। और कहिएगा प्लस क्या होगा प्यारे बच्चे? प्लस टू होगा प्यारे बच्चे, प्लस थ्री होगा प्यारे बच्चे, प्लस फोर होगा प्यारे बच्चे, या प्लस फाइव होगा प्यारे बच्चे। इस प्रकार के जो भी नंबर होंगे, जो भी इंटीजर होंगे, जो भी पूर्णांक होंगे, वो कौन पूर्णांक होंगे प्यारे बच्चे? पॉजिटिव इंटीजर के रूप में जाने जाते हैं। कौन इंटीजर के रूप में जाने जाते हैं प्यारे बच्चे? पॉजिटिव इंटीजर के रूप में जाने जाते हैं। ये बात सभी बच्चों को समझ में आया? एक बार सभी बच्चे थम्सअप करेंगे क्या सर हमें ये बात सभी समझ में आ गया? क्या मन लग रहा है प्यारे बच्चे? सभी फीलिंग आ रहा है ऑफलाइन क्लास वाला प्यारे बच्चे? ऑफलाइन वाला फीलिंग आ रहा है प्यारे बच्चे? एक बार सभी बच्चे एक बार थम्सअप करेंगे सर जी ऑफलाइन वाला फीलिंग हमें आ रही है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं प्यारे बच्चे। अब आगे क्या बढ़ेंगे बढ़ेंगे प्यारे बच्चे? कहेंगे आगे हम बात करते हैं, आपके मन में आ रहा होगा सर ये बात सब तो समझ में आ गया। क्या अजी आप कहेंगे प्यारे बच्चे शून्य और किसको? हाँ एक बात और याद रखिएगा, धनात्मक पूर्णांक को प्यारे बच्चे हम लोग प्राकृतिक संख्या भी के नाम से जानते हैं या नेचुरल नंबर के नाम से भी जानते हैं, ये बात भी याद होनी चाहिए प्यारे। एक मिनट प्यारे बच्चे, और क्या इसको हम लोग क्या कह सकते हैं प्यारे बच्चे? प्राकृतिक, प्राकृतिक संख्या भी कह सकते हैं। क्या कह सकते हैं प्यारे बच्चे? प्राकृतिक संख्या। ये सारी बातों को हम वो शुरू में ही बोले, लेवल होगा जो ज़ीरो, ज़ीरो को लेवल की बात करते हैं। अब आपसे पूछा जाएगा प्यारे बच्चे, इनको हम यानी ज़ीरो को प्लस कर दे और एक प्लस किसको कर दे, कहेंगे कि धनात्मक या प्राकृतिक संख्या को प्लस कर दे तो एक नंबर बन जाता। उस नंबर का नाम है प्यारे बच्चे होल नंबर। उस नंबर का नाम है बच्चों पूर्ण संख्या। क्या नाम है प्यारे बच्चे? पूर्ण संख्या। ये बात आप सभी बच्चे जानते होंगे। जब इस दोनों को जोड़ दिया जाए एक नंबर बनता है, उस नंबर को क्या कहते हैं बच्चे? पूर्ण संख्या। क्या कहते हैं हम लोग? एक नंबर कहते हैं प्यारे बच्चे पूर्ण संख्या। क्या कहते हैं? पूर्ण संख्या। और पूर्ण संख्या को इंग्लिश में कहते हैं होल नंबर। क्या कहते हैं प्यारे बच्चे? होल नंबर कहते हैं। क्या ये बात सभी बच्चों को समझ में आया? अब कहता होल नंबर, सिर्फ इसमें ज़ीरो को शामिल कर दिया जाए। जो प्राकृतिक संख्या होता है, जो बच्चे नेचुरल संख्या होता है, उनमें सिर्फ ज़ीरो को जब शामिल कर दिया जाता है तो वो संख्या बन जाता है होल नंबर, वो संख्या बन जाता प्यारे बच्चे क्या कहेंगे? पूर्ण संख्या बन जाता। ये बात सबको मालूम होगा प्यारे बच्चे, होल नंबर बन जाता है। तो आप कहेंगे होल नंबर जो होगा वो क्या होगा? कहेंगे होल नंबर के रूप में प्यारे बच्चे, एग्जाम्पल के रूप में कहेंगे वन होगा प्यारे बच्चे, दो होगा, थ्री होगा, इस प्रकार से डॉट डॉट, यानी सभी नंबर जो होंगे वो सभी नंबर पूर्ण संख्या ही कहलाएंगे जीरो से जब स्टार्ट होगा प्यारे बच्चे। अब आइए, जब हम जीरो से स्टार्ट किए प्यारे बच्चे, ये भी नंबर हम समझ गए। तो अब आपको बताना है प्यारे बच्चे, जब पूर्ण संख्या जाने तो हमें इवेन नंबर भी जानना होगा, ओड नंबर भी जानना होगा। इस प्रकार के बहुत सारे नंबर होते हैं। सभी नंबर को क्या प्यारे बच्चे बताएं हम? क्या आप सभी बच्चे बताएंगे क्या सभी नंबर को मैं बता दूं क्या? हाँ जी सर बता दीजिए। आइए हम बता देते हैं प्यारे बच्चे। इस प्रकार से बहुत सारे नंबर होगा जिस नंबर की हम बात करने वाले हैं। आप कहेंगे सर एक नंबर और बता दीजिए हमें, और सारी नंबर भी बता दीजिए, इवेन नंबर, और जिसको हम लोग क्या कहते हैं, सॉरी नंबर जिसको हम लोग क्या कहते हैं, सम संख्या। सम संख्या क्या कहते हैं प्यारे बच्चे? सम संख्या कहते हैं। क्या कहते हैं प्यारे बच्चे? सम संख्या एग्जाम्पल के रूप में। कहेंगे इवेन नंबर क्या होता है प्यारे बच्चे? कहेंगे जो इवेन नंबर यानी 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 दो से जो विभाजित हो जाए उस संख्या को हम लोग कौन सा इवेन नंबर कहते हैं प्यारे बच्चे? इवेन नंबर के रूप में हम लोग जानते हैं, जो पॉजिटिव और नेगेटिव दोनों साइन को इंगित करता हो प्यारे बच्चे। जैसे प्लस माइनस क्या हो जाएगा प्यारे बच्चे? प्लस माइनस आपसे पूछा जाएगा, कहेंगे प्लस माइनस टू, या कह सकते हैं प्यारे बच्चे प्लस माइनस क्या होगा प्यारे बच्चे फोर, या कह सकते हैं प्यारे बच्चे प्लस माइनस क्या हो जाएगा प्यारे बच्चे सिक्स, या कह सकते हैं प्लस माइनस क्या होगा प्यारे बच्चे एट। इस प्रकार के जो भी नंबर होंगे सभी नंबर को हम लोग क्या कहेंगे, कहेंगे इवेन नंबर कहेंगे, यानी सम संख्या कहेंगे। ये बात याद है प्यारे बच्चे? कहेंगे बिल्कुल सर ये बात हमें उस हाँ छः भी होगा ना, हाँ छः भी इवेन नंबर है प्यारे बच्चे, तो कहेंगे ये सभी नंबर जो होगा वो इवेन नंबर के रूप में जाने जाते। चलिए अब हम इवेन नंबर की बात, अब ओड नंबर की बात करते हैं। कौन सा नंबर की बात करेंगे? ओड। ओड नंबर जो होगा, ओड नंबर, ओड नंबर जो होगा प्यारे बच्चे उसको हम लोग कहते हैं विषम संख्या। क्या कहते हैं? विषम संख्या की बात करते हैं। इसकी बात करें, विषम संख्या की बात करेंगे, और विषम संख्या जो होता है उसका एग्जाम्पल जो होगा प्यारे बच्चे वो कहेंगे, वो भी एग्जाम्पल के रूप में प्लस माइनस क्या होगा प्यारे बच्चे, तो कहेंगे प्लस माइनस जो विषम संख्या का होगा प्लस माइनस वन होगा प्यारे बच्चे, और दूसरा जो होगा प्लस माइनस क्या होगा प्यारे बच्चे थ्री होगा, और जो होगा प्लस माइनस क्या होगा प्यारे बच्चे कहेंगे फाइव होगा, और जो होगा प्लस माइनस वो क्या होगा सेवन। इस प्रकार के जो भी संख्या होंगे उस सभी संख्या को ओड नंबर के रूप में जाने जाते हैं। किस नंबर के रूप में जानेंगे प्यारे बच्चे? ओड नंबर के रूप में हम लोग जानते हैं। क्या ये सभी बात समझ में आया? क्या ये बात सभी बच्चों को समझ में आया? सभी बच्चे एक बार थम्स अप करेंगे, सर हमें ये सभी बात समझ में आ गया। क्या मन लग रहा है प्यारे बच्चे की नहीं मन लग रहा है? क्या ऑफलाइन का फीलिंग आ रही है नहीं आ रही है? सभी बच्चे एक बार बताएंगे, सब थप समथप यानी समथप करेंगे, यानी आपसे पूछा जाएगा प्यारे बच्चे कि जितने भी बात हम पढ़ाएं सभी बात आपको समझ में आ गया। चलिए अब आगे हम बात करते हैं बच्चे, अब आगे की बात करते हैं। जब हम इवेन नंबर भी जान गए, ओड नंबर भी जान गए, तो अब हमें क्या जानना है प्यारे बच्चे? इसके बाद हमें जो जानना है, अब हमें इनके बाद और सारी नंबर को भी हमें थोड़ा थोड़ा हम लोग जान लेते हैं और कौन कौन से नंबर होते हैं। तो याद रखिएगा प्यारे बच्चे, और जो जो नंबर होते हैं सभी नंबर को थोड़ा थोड़ा हम लोग और जानने का प्रयास करते हैं, और कौन कौन सा नंबर होता है सभी नंबर को अभाज्य संख्या या रूट संख्या के बारे में भी हम लोग जान लेते हैं। अभाज्य संख्या क्या होता है और रूट संख्या क्या होता है, यानी प्राइम नंबर की बात करें, अभाज्य संख्या या रूट संख्या के रूप में जानते हैं, प्राइम नंबर की बात करेंगे, अभाज्य संख्या की बात करेंगे, या इसी को हम लोग कहते हैं रूट संख्या, या इंग्लिश में कहेंगे प्यारे बच्चे प्राइम नंबर। प्राइम नंबर क्या कहेंगे बच्चे? प्राइम नंबर की बात करें। प्राइम नंबर में हम एग्जाम्पल को देखना हमें बहुत ज़रूरी हो जाता है। एग्जाम्पल।
प्राइम नंबर की बात करते हैं और तो प्राइम नंबर की बात करें और प्राइम नंबर के अंतर्गत जो भी होता है प्यारे बच्चे, कहेंगे वन थ्री फाइव सेवन इस प्रकार के जो भी नंबर होंगे, कहेंगे सॉरी टू होगा, वन नहीं होगा प्यारे बच्चे, टू होगा, थ्री होगा, कहेंगे टू होगा, थ्री होगा, फाइव होगा, सेवन होगा, इस प्रकार के भी जो भी नंबर होंगे, मगर निगेटिव वाले नहीं होगा प्यारे बच्चे, निगेटिव वाले नहीं होंगे। यानी आप कह सकते हैं इनके अंतर्गत निगेटिव वाले नहीं होंगे, नहीं होगा। ये बात याद रखिएगा प्यारे बच्चे कि जो नेगेटिव वाले जो होंगे वो नहीं होगा, सिर्फ क्या होगा, टू होगा, थ्री होगा, फाइव होगा, यानी पॉजिटिव में होगा प्यारे बच्चे। ये इसको हम लोग क्या रूट संख्या या क्या कह सकते हैं प्यारे बच्चे, तो कहेंगे हम इनको कहते हैं यानी या अभाज्य संख्या जिसका गुणनखंड, हाँ सही बात, जिनका गुणनखंड केवल टू हो प्यारे बच्चे, उस सभी संख्या को हम लोग क्या कहने वाले हैं, या याद रखिए अभाज्य संख्या के रूप में, यानी तो स्वयं से कटे, स्वयं से कटे, इस प्रकार की जो संख्या होंगे प्यारे बच्चे अभाज्य संख्या के रूप में जाने जाते हैं। अब हम बात करते हैं प्यारे बच्चे, और अभाज्य संख्या के बाद हम बात करते हैं कौन सी नंबर की बात करने वाले हैं प्यारे बच्चे। सभी बच्चों को समझ में आ रहा है ये सारी बात। तो हम कहेंगे अब यौगिक संख्या की बात करेंगे या भाज्य संख्या की बात करेंगे। यौगिक संख्या क्या होता है इस बात को भी समझे प्यारे बच्चे। यौगिक संख्या, यौगिक संख्या या कह सकते हैं भाज्य संख्या, ये भाज्य संख्या की बात करें, ये जो भाज्य संख्या या यौगिक संख्या होता है प्यारे बच्चे, इनके बारे में आपसे पूछा जाए तो कहिएगा जो फोर हुआ, थ्री, सिक्स हुआ, एट हुआ, उनके बाद नाइन, टेन, ये सभी संख्या क्या होगा प्यारे बच्चे, कहेंगे फोर एग्जाम्पल के रूप में क्या होगा, फोर हो जाएगा प्यारे बच्चे, सिक्स हो जाएगा, एट हो जाएगा, नाइन हो जाएगा। इस प्रकार के जितने भी संख्या या कह सकते हैं क्या और बारह, इस प्रकार के जितने भी संख्या होगा, पंद्रह भी होगा प्यारे बच्चे, पंद्रह, इस प्रकार के जितने भी संख्या होगा सभी, हाँ याद रखेंगे प्यारे बच्चे, ये सभी संख्या क्या हो जाएगा, यौगिक संख्या जिनका दो गुणनखंड क्या होगा प्यारे बच्चे, दो से अधिक होगा, वो सभी संख्या क्या कहलाएगा प्यारे बच्चे, जिसका गुणनखंड दो से अधिक होगा, सभी यौगिक या भाज्य संख्या के रूप में जाने जाते हैं, को प्राइम नंबर के रूप में जाने जाते हैं। ये बात आप सभी बच्चे को याद हुआ होगा, सभी बच्चे जानते होंगे। अब आइए, अब ये इस प्रकार की बात यौगिक संख्या के बाद स अ स अभाज्य संख्या की स अभाज्य संख्या की बात करते हैं। किसकी बात करेंगे प्यारे बच्चे, स अभाज्य संख्या क्या होता है, को प्राइम नंबर की बात करते हैं। स अभाज्य संख्या क्या होता है इसको भी समझ लीजिए प्यारे बच्चे। तो अब हम स अभाज्य संख्या की भी बात कर लेते हैं, खत्म ही कर देंगे, जितने भी नंबर होता है प्यारे बच्चे इसको हम आज खत्म कर देते हैं। स अभाज्य संख्या। अब ये जो होता को प्राइम नंबर, को प्राइम नंबर, इनकी बात कर लेते हैं। इनमें जो एग्जाम्पल के रूप में जाने जाएगा बच्चों को प्राइम नंबर के रूप में जो जाना जाता है, तो इनमें क्या होगा प्यारे बच्चे, कहेंगे ए और बी की बात करेंगे, और जिसका एलसीएम वन हो, जिसका H C F sorry H C F one हो प्यारे बच्चे, जिसका एच सी एफ क्या हो, वन हो। जैसे हम बात करते हैं ए और बी, तो इस संख्या में एच सी एफ की बात करें तो प्यारे बच्चे क्या होगा, कहेंगे इन बीच में जो एच सी एफ होगा प्यारे बच्चे, वो एच सी एफ क्या होगा, एच सी एफ कितना होगा प्यारे बच्चे, कहेंगे वन होगा। क्या होगा प्यारे बच्चे, वन होगा। जैसे हम बात कर लेते हैं फोर और नाइन की बात करेंगे और टू और थ्री की बात करें, इसका एच सी एफ क्या होगा, फोर और नाइन की बात करें प्यारे बच्चे, फोर और नाइन की बात करेंगे, और या कह सकते हैं प्यारे बच्चे टू और थ्री, इसका एच सी एफ क्या होगा, सबका एच सी एफ वन होगा। तो इस प्रकार के जो भी संख्या होगा वो सभी संख्या स्व अभाज्य संख्या के रूप में जाने जाते हैं। कौन संख्या के रूप में जाने जाते हैं प्यारे बच्चे, कहेंगे स्व अभाज्य संख्या के रूप में जाने जाते हैं। ये बात सभी बच्चे को याद होना चाहिए प्यारे बच्चे, सभी बच्चों को याद भी हो गया होगा ये क्या होता है, ये बात सभी बच्चे को समझ में आ गया होगा। चलिए अब हम आपसे पूछा जाएगा कि प्रेमिका, आ, प्रेमी, आ, प्रेमिका की बात करेंगे जो हमें पढ़ने को मिलता है, यानी यूक्लिड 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 विभाजन विधि के रूप में जो चैप्टर के अंतर्गत देखने को मिलता है, उस पर जो हम डिस्कशन करने वाले हैं वो कल से डिस्कशन करने वाले हैं प्यारे बच्चे। आज सभी नंबर का हम जानकारी आपको बता दिए प्यारे बच्चे, कौन-कौन सा नंबर होता है ये सभी नंबर के बारे में आपको बता दिए प्यारे बच्चे, और सभी नंबर का आप डेफिनेशन भी याद रखेंगे प्यारे बच्चे। क्या याद रखेंगे, डिफिनेशन भी याद रखेंगे। जैसे हम आपको ये सारी नंबर बता दिए प्यारे बच्चे, अब कहेंगे सर आप तो ये सिर्फ बता दिए एग्जाम्पल के थ्रू, हमें इसका डिफिनेशन याद कैसे रखेंगे। आइए थोड़ा डिफिनेशन की बात हम कर लेते हैं प्यारे बच्चे, इसकी बात कर लेते हैं। आप सभी बच्चों के मन में ये सवाल आ रहा होगा तो इसका डिफिनेशन कैसे याद रखें। तो प्यारे बच्चे टेंशन नहीं लेना है, सभी बातों को आप नोट कर लेंगे, क्योंकि आपको कल ही बताया गया था प्यारे बच्चे, जब भी आप मेरे साथ मैथ पढ़ने के लिए बैठे तब आप अपने बुक को भी रखें, कॉपी रखे बच्चे, पेन रखे और सभी बातों को नोट करते जाएं ताकि सभी बात आपको याद रहे, ताकि भूल ना सके। जिस तरह से आप ऑफलाइन में पढ़ते हैं प्यारे बच्चे, उस तरह से ही आपको ऑनलाइन में भी पढ़ने को मिलेगा। आइए हम बात करते हैं वास्तविक संख्या के सभी परिमेय, परिमेय या तथा अपरिमेय संख्या वास्तविक संख्या कहलाती है। यही बात हम पढ़ाए बच्चों, बिल्कुल सही बात है। परिमेय और अपरिमेय संख्या जितने भी वो सभी क्या कहलाएंगे, वास्तविक संख्या कहलाएंगे। जैसे four six two root under seven plus four root ये माइनस टू, ये सभी संख्या क्या कहलाएगा बच्चे, कहेंगे रियल नंबर कहलाएगा। उनके बाद आपको काल्पनिक संख्या की बात करें, इमेजिनरी नंबर की बात करें, ऋणात्मक संख्याओं संख्याओं का वर्गमूल होने लेने पर जो संख्याएँ बनती है उन्हें हम लोग क्या कहते हैं प्यारे बच्चे? काल्पनिक संख्याएँ कहते हैं या इमेजिनरी नंबर के रूप में जानते हैं। परिमेय संख्या जो पी बाई क्यू के फॉर्म में हो और Q not equal to zero हो, या कह सकते हैं जो पी बाई क्यू फॉर्म में लिखा जाए वो सभी नंबर क्या होगा? रेशनल नंबर के रूप में जाने जाते हैं। ये बात सभी बच्चों को समझ में आए। सभी बच्चे स्क्रीनशॉट ले लेंगे, सभी बच्चे नोट कर लेंगे। आइए अब हम बात करते हैं अपरिमेय संख्या की बात करते हैं प्यारे बच्चे। किसकी बात करते हैं? कहेंगे अपरिमेय संख्या क्या होता है जो पी बाई क्यू फॉर्म में ना लिखा जाए, यानी रूप में नहीं लिखा जा सकता है, और पी तथा क्यू पूर्णांक है एवं Q, Q not equal to zero अपरिमेय संख्या कहलाती है। ये बात याद रखिएगा प्यारे बच्चे। तो ये प्रकार जैसे रूट टू हो गया, रूट पंद्रह हो गया, रू, आ, <coughs> पाई, ये सभी संख्या क्या होगा प्यारे बच्चे? तो कहेंगे क्या ये सभी संख्या अपरिमेय संख्या कहलाती है। उनके बाद हम बात करेंगे प्राकृतिक संख्या, यानी गिनती की संख्या को। प्राकृतिक संख्या तो सब जानते ही हैं, बहुत इजी है, आप पढ़ते आए होंगे। वस्तुओं को गिनने के लिए, के लिए जिन संख्याओं का प्रयोग किया जाता है उन्हें हम क्या कहते हैं प्यारे बच्चे? प्राकृतिक संख्या one two three four five, ये सभी संख्या क्या होगा प्यारे बच्चे? कहेंगे ये सभी संख्या जो होगा वो क्या होगा? प्राकृतिक संख्या। दूसरी हम पूर्ण संख्या की बात हम आपको बताएं, जीरो को जब प्राकृतिक संख्या में शामिल कर दिया जाए वो कौन सी संख्या बन जाती है प्यारे बच्चे? कहेंगे पूर्ण संख्या यानी होल नंबर बन जाता है। तो सिर्फ प्राकृतिक संख्या में जीरो को शामिल कर दीजिए, क्या बन जाएगा प्यारे बच्चे? कहेंगे ये पूर्ण संख्या बन जाएगा। ये बात याद रखिएगा प्यारे बच्चे। अब हम बात करते हैं क्या पूर्ण संख्या के बाद आप पूर्णांक की बात करते हैं। पूर्णांक संख्या इंटीजर की बात करें, इंटीजर नंबर होगा प्यारे बच्चे। तो प्राकृतिक संख्याओं में जीरो, जीरो एवं ऋणात्मक संख्याओं को मिलाने पर जो संख्याएँ प्राप्त होती है उन्हें हम लोग क्या कहते हैं प्यारे बच्चे? पूर्णांक संख्या के रूप में जाने जाते हैं। क्या कहते हैं प्यारे बच्चे? इंटीजर नंबर के रूप में हम लोग जानते हैं। कौन नंबर जानते हैं? इंटीजर नंबर के रूप में जानते हैं। किस नंबर के रूप में जानते? इंटीजर नंबर के रूप में जानते हैं। मगर सम संख्या की बात करें प्यारे बच्चे तो कहेंगे सम संख्या वे संख्या जो दो से पूर्णतः विभाजित होती है उन्हें हम लोग सम संख्या कहते हैं। जो पूर्णतः दो से विभाजित हो जाए उस संख्या को हम लोग कौन सा नंबर कहते हैं प्यारे बच्चे? इवेन नंबर के रूप में जानते हैं। और विषम संख्या को भी समझ लीजिए, वे संख्या जो दो से पूर्णतः विभाजित नहीं होती है उन्हें विषम संख्या थ्री वन थ्री फाइव ग्यारह इलेवन सत्रह उनतीस उनचालीस इस प्रकार के जितने भी संख्या होंगे वो सभी संख्या ओड नंबर कहलाएगा प्यारे बच्चे। कौन सा नंबर कहलाएगा? ओड नंबर कहलाएगा। क्या ये सभी बात सभी बच्चों को समझ में आ रहा है? चलिए अब हम बात करते हैं अभाज्य संख्या यानी प्राइम नंबर की बात करेंगे। वे संख्या जो स्वयं और एक के अलावा अन्य किसी संख्या से भी विभक्त ना हो। क्या स्वयं और एक के अलावा अन्य किसी संख्या से विभक्त नहीं होती उन्हें हम लोग क्या कहते हैं प्यारे बच्चे? अभाज्य संख्या यानी three two three seven eleven यानी इलेवन थर्टीन और सेवेंटी यानी दो तीन सात ग्यारह ग्यारह तेरह और सत्रह इस प्रकार के जितने भी संख्या होंगे प्यारे बच्चे वो प्राइम नंबर के रूप में जाने जाते हैं। आप कहेंगे नोट में एक न तो अभाज्य संख्या है और न ही क्या हो भाज्य संख्या है प्यारे बच्चे, ये बात याद रखिएगा। भाज्य संख्या को प्राइम।
कंपोजिट नंबर की बात करें, वे संख्याएँ जो स्वयं और एक के अलावा अन्य किसी संख्या से पूर्णतः विभक्त हो जाती है, उन्हें हम लोग क्या कहते हैं प्यारे बच्चे? भाज्य संख्या के रूप में जानते हैं। किस रूप में जानते हैं? कहेगा भाज्य संख्या के रूप में हम लोग जानते हैं, ये बात भी याद रखिएगा प्यारे बच्चे। उनके बाद सअभाज्य संख्या को प्राइम नंबर की बात करें, कहेगा जब दो या दो से अधिक संख्याओं में कोई भी उभयनिष्ठ गुणनखंड न हो अथवा जिनका मौसा एक हो, एक संख्या क्या तो एक साथ, तो स्व अभाज्य संख्या कहलाती है। कहेंगे फोर थे ये फोर नाइन का बारह और पच्चीस का अठारह सॉरी आठ नौ और बारह, इस प्रकार के जितने भी संख्या सब के अंदर एच सी एफ क्या होगा बच्चे, वो वन होगा। इसीलिए इसको कौन संख्या के रूप में जानते हैं, स्वअभाज्य संख्या के रूप में हम लोग जानते हैं, ये बात याद रखिएगा। तो ये रहा प्यारे बच्चे आज का नंबर, और नंबर सभी नंबर को हम बता दिए प्यारे बच्चे। कौन कौन सा नंबर बताए आप सभी बच्चे एक बार हमें बताएंगे कि सर आप कौन कौन सा नंबर बताएं। एक बार सभी बच्चे हमें बताएंगे कि कौन कौन सा नंबर हम आपको बताएं। नंबर में वास्तविक बताएं प्यारे बच्चे, और वास्तविक के बाद काल्पनिक बताएं। काल्पनिक के बाद आप याद रखेंगे प्यारे, वास्तविक की बात करें तो ये परिमेय और अपरिमेय के रूप में होता है, और परिमेय भी होता है प्यारे बच्चे दो भिन्न, और क्या होता है प्यारे बच्चे कहेंगे पूर्णांक के रूप में। पूर्णांक कितना होता तीन, तो कहेंगे प्यारे बच्चे पूर्णांक का नंबर जो होगा वो धनात्मक होगा, जीरो होगा, और क्या होगा आप कहेंगे निगेटिव यानी ऋणात्मक होगा। जीरो और आप याद रखेंगे प्यारे बच्चे जीरो और ये किसको मिला दिया जाए, किसको जोड़ दिया जाए, पॉजिटिव को जोड़ दिया जाए तो पूर्ण बन जाएगा। और पूर्ण के बाद हम पढ़े सम संख्या, सम के बाद पढ़े विषम, विषम संख्या, इस प्रकार के सभी नंबर को हम लोग जान गए। तो क्या ये बात सभी बच्चे को समझ में आया? सभी बच्चे एक बार थम्सअप करें, क्या सर हमें ये क्लास बिल्कुल समझ में आई, जो भी पढ़ाएं सर बिल्कुल समझ में आई। तो सभी बच्चे अपने अपने ग्रुप में इस वीडियो को इतना शेयर करिए, इतना शेयर कीजिए ताकि दूसरे बच्चों को भी लाभ मिल सके और सभी बच्चों को बहुत जल्द ऐप पर ऐप पर पढ़ने को मिला मिलेगा प्यारे बच्चे। ऐप तीन से चार रोज़ में मिल जाएगा और ऐप सभी बच्चे प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लेंगे। तीन से चार रोज़ और आप आपको वेट करना है प्यारे बच्चे। तब तक आप डेमो क्लास के रूप में इनको देख सकते हैं। किसी भी प्रकार का दिक्कत हो तो हमें प्यारे बच्चे आप एक हम आपको व्हाट्सअप नंबर दे देते हैं, व्हाट्सअप नंबर पर प्यारे बच्चे कॉल कर सकते हैं। तो कहेंगे व्हाट्सअप नंबर के रूप में कौन होगा प्यारे बच्चे, कहेंगे याद रखिएगा एक मिनट प्यारे बच्चे, जो भी इंफॉर्मेशन आपको देना हो इस प्रकार के जो भी नंबर, ये नंबर है प्यारे बच्चे, तो याद रखिएगा इस पर आप हमसे संपर्क, यानी मेरे यहाँ जो आपको ये जो ऑनलाइन का जो मैनेजर हो हैं प्यारे बच्चे, वो आपसे संपर्क कर लेंगे, कंसल्ट कर लेंगे। तो इस नंबर पर आप बात कर सकते हैं प्यारे बच्चे। किसी भी प्रकार की समस्या हो तो आप बता सकते हैं। तो चलिए आज फिर हम आप लोगों के साथ नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। आपको कैसा वीडियो लगा प्यारे बच्चे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। ओके, thank you बच्चों।